तो आप लोग हमसे बार बार पूछ रहे थे कि सर हम यूपी टेट की तैयारी कैसे करें। तो मित्रों, मार्केट में से हज़ारों बुक में से सबसे चुनिंदा बुक आप लोगों के लिए चुनकर लाए हैं चक्षु प्रकाशन की यूपी टेट की। एक बुक की मित्रों खासियत ये होनी चाहिए कि अगर आप लोगों के सामने वो प्रेजेंट किया जाए तो आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ में आए। तो चक्षु प्रकाशन का बुक मित्रों उसी लिए आप लोगों के लिए बनाया ही गया। स्पेशली इसमें तीन हज़ार अध्यायवार महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, साथ में दो सॉल्व पेपर हैं, नवीन पैटर्न पर आधारित हैं। चक्षु प्रकाशन मित्रों जो है एस आर आर पब्लिकेशन की बुक है। अगर मित्रों ये बुक खरीदने में आपको जरा सा भी परेशानी हो रही है तो आप लोग इस व्हाट्सएप नंबर पर व्हाट्सएप करके अपनी समस्या का समाधान तुरंत पा सकते हैं। जो यूपी टेट का जो सिलेबस है उसी के अकॉर्डिंग मित्रों पाठ्यक्रम को डिजाइन किया गया है। कम समय में आप लोग 130 प्लस आसानी से गेन सक कर सकते हैं, क्योंकि इस बुक को मैंने मित्रों बहुत ही गहनता से अध्ययन किया है। मुझे खुद रियलाइज हुआ कि आप लोग कम समय में इसको पढ़कर अच्छे नंबर पा सकते हैं यूपी टेट में। और साथ में मित्रों आप लोगों के लिए सीरीज भी अवेलेबल हो चुकी है सभी सब्जेक्ट के, English के भी, बाल विकास एवं शिक्षा विधियों से, गणित के भी, Hindi के भी, पर्यावरण अध्ययन के भी, Sanskrit के भी, और आपके प्राथमिक स्तर का मित्रों जो है इसका Practice Set भी मार्केट में अवेलेबल हो चुका है। अगर आप लोग ऑनलाइन परचेज करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, उसके माध्यम से आप लोग ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं और अपनी तैयारी को सबसे अलग रख सकते हैं। तो जाइए तुरंत आप लोग मित्रों इस बुक को परचेज कीजिए। हेलो गाइज, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल EXAM ADDA for STUDY पर। आज की पांच बिग अपडेट है। नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में आज डीजी मैम से वार्ता हुई, तो डीजी मैम ने क्या कहा है संपूर्ण जानकारी दी जाएगी। और साथ में दूसरी बिग अपडेट है, आवेदन करने वाले सभी छात्रों को दिया जाएगा छात्रवृत्ति अब की बार, क्योंकि 2022 में चुनाव है, इसलिए सरकार एक बहुत ही बेहतरीन काम करने जा रही है कि जितने भी आवेदन करता है सभी को इस बार Scholarship दी जाएगी। तीसरी बिग अपडेट है, बाईस हज़ार सीटों को जोड़ने के लिए डिप्टी cm का महत्वपूर्ण बयान है। लेखपाल भर्ती का नोटिस जारी कर दिया गया है और नई एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती और साथ में टीजीटी पीजीटी की नई शिक्षक भर्ती के बारे में महत्वपूर्ण अपडेट है। इन सभी खबरों के बारे में इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को जानकारी दी जाएगी। उससे पहले अभी तक आप लोगों ने अपना चैनल EXAM ADDA for STUDY subscribe नहीं किया तो फटाफट आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, आइकन बेल प्रेस कर लीजिए। इस चैनल के माध्यम से आप सभी को शिक्षक भर्ती से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट प्रोवाइड कराई जाती है। तो आइए देखते हैं पूरी अपडेट।
आज अनामिका मैम से मुलाकात हुई है। हमारे सवाल, मैम मैं डीएलएड टेट सी टेट पास प्रशिक्षु हूँ। आगामी नई शिक्षक भर्ती के संबंध में रिक्त पदों के विवरण हेतु शासन द्वारा आपके कुशल नेतृत्व में जो कमेटी गठित की गई थी उसके रिपोर्ट का हम सभी प्रशिक्षुओं को बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन अभी तक कुछ स्थिति साफ नहीं हुई है। जवाब, हम अपने स्तर से कार्य कर रहे हैं, ये शासन का कार्य है तो करने दीजिए। तो मैम हम आपसे कहना चाहते हैं, जब आपको एक छोटा सा कार्य दिया गया, अगर वो काम आप समय से नहीं कर पाते हैं तो जो एक आम प्रशिक्षु है आपको बताने का प्रयत्न करेगा कि मैम जल्द से जल्द आप रिपोर्ट प्रस्तुत करें सरकार के समक्ष। सवाल, मैम कुछ लोग बोल रहे हैं कि रिपोर्ट शासन को प्रेषित कर दी गई है, क्या यह सही है? जवाब, लाइए हमें नोटिस दिखाइए, कहाँ ऐसा बोला गया है। आप लोग सिर्फ अफवाह फैलाना जानते हैं, ऐसी कोई बात होगी तो शासन से नोटिस जारी होगी। तो हम मित्रों आपसे कहना चाहते हैं, जो वर्तमान की सरकार है योगी जी की, वो खुद नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती इस साल नहीं लाना चाहती है। अगर नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती सरकार लाने के इच्छुक होती तो जब सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दिया था इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पद का, साथ में हर साल लगभग दस से पंद्रह हज़ार शिक्षक रिटायर होते हैं, दस ही हज़ार जोड़ लिया जाए तो लगभग पाँच साल होने पचास, और उधर आपका लगभग सवा लाख पद अभी भी रिक्त पड़े हुए हैं। एक छोटा मोटा गुणा गणित करके आप लोग देख लीजिए मित्रों, सवा लाख तो यही हो गए आपके, और जो आपके रिक्त पद हैं उसकी बात ही अलग है। तो जो वर्तमान की सरकार है इसीलिए कमेटी गठित की है कि भर्ती प्रक्रिया डिले हो, और जो आम प्रशिक्षु हैं, बीएड वाले, डीएलएड वाले भाई बहन हैं, वो आंदोलन ना करें, क्योंकि आंदोलन करेगी तो सरकार को बाध्य होकर नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का नोटिफिकेशन जारी करना होगा, क्योंकि 2022 में उनको चुनाव में जाना होगा। एक तरफ बाईस हज़ार शिक्षक जो पद है उसको ऐड कराने वाले भाई बहन सरकार के नाक में दम किए हुए हैं। अगर आप लोग चाहते हैं मित्रों कि जल्द से जल्द प्राथमिक शिक्षक भर्ती आ जाए तो दीपावली के तुरंत बाद आप लोग विशाल धरना प्रदर्शन आयोजित कीजिए और संख्या लगभग आपके हज़ारों में होनी चाहिए। जब तक सरकार नोटिफिकेशन जारी ना कर दे तब तक आप लोगों को लखनऊ से हिलना नहीं है। अगर आप लोग ऐसा कर देते हैं, अभी देखिए कुछ दिन पहले ही मित्रों, अभी दो से तीन दिन पहले ही माननीय अखिलेश यादव जी ने कहा था कि हमारी सरकार बनते ही लाखों पद बेसिक शिक्षा में आप लोगों को देखने को मिलेंगे। जस्ट उसके मित्रों एक दिन बाद बीजेपी के कुछ चाटुकार जो डीएलएड में प्रशिक्षु में चाटुकार नेता हैं, उन्होंने फर्जी कर दिया कि आकर सोशल मीडिया पर रिपोर्ट या कहे मित्रों उन्होंने सोशल मीडिया पर डाला कि सरकार के समक्ष रिपोर्ट प्रेषित कर दी गई है। लेकिन आज के समाचार पत्रों में अमर उजाला में दिया गया है कि लगभग आपके डेढ़ महीने बीतने वाले हैं, लेकिन अभी तक प्रेषित नहीं किया गया है सरकार को कि कितने पद आपके खाली हैं। तो आपके जो डीएलएड में कुछ चाटुकार भाई बहन हैं, चाटुकार हैं जो यही काम कर रहे हैं, सरकार का एक तरह से मित्रों वो एजेंट हैं। तो आप लोग उनके बहकावे में मत आइए। अब आपको निर्णय लेना है कि इस साल आपको प्राथमिक शिक्षक भर्ती चाहिए या नहीं। अब बात करते हैं Scholarship की। छात्रवृत्ति आवेदन की तिथि बढ़ी। शैक्षिक सत्र 2021-22 में दशमोत्तर छात्रवृत्ति एवं शुल्क प्रतिपूर्ति आयोजना अंतर्गत ऑनलाइन छात्रवृत्ति आवेदन की तिथि 30 नवंबर तक बढ़ा दी गई है। जिला समाज कल्याण अधिकारी राजीव कुमार ने बताया कि जिन छात्रों द्वारा अभी तक छात्रवृत्ति आवेदन पत्र नहीं भरा गया है, वे 30 नवंबर तक आवेदन पत्र भरते हुए संबंधित संस्था पर हार्ड कॉपी जमा करें। छात्र छात्राओं की ओर से ऑनलाइन भरे गए आवेदन पत्र संस्थागत की तरफ से अग्रसरित करने की अंतिम तिथि 2 दिसंबर रखी गई है। तो समाज कल्याण विभाग के सचिव जी ने स्पष्ट कर दिया है कि अब की बात जो आपकी Scholarship है दिसंबर माह में सबके अकाउंट में पहुंच जाएंगी। और साथ में ये भी निर्देश दिया गया है कि जितने भी आवेदन करता है अगर उनके सभी डाटा सही पाए जाते हैं तो सभी को इस बार Scholarship मिलने जा रही है। अब बात करते हैं बाईस हज़ार सीटों को लेकर डिप्टी cm का बयान। मित्रों, इस समय लखनऊ में बीजेपी का चुनाव को लेकर मीटिंग चल रही है। पिछड़ा वर्ग हो, समाज कल्याण विभाग की बात कर, कर दी जाए, उसके लिए भी मीटिंग हुई कि सबको अब की बार Scholarship दी जाए। साथ में आज मित्रों मीटिंग थी, उसमें जो बाईस हज़ार सीटों वाले भाई बहन हैं वो पहुँचे। तो डिप्टी cm ने मित्रों क्या कहा, आप लोगों को सुनना चाहिए। तो डिप्टी cm केशव प्रसाद मौर्य जी कहते हैं, जो हमारे बाईस हज़ार सीटों वाले भाई बहन हैं वो मांग कर रहे थे कि सर बाईस हज़ार सीटें जोड़ी जाए। तो डिप्टी cm केशव प्रसाद मौर्य जी कहते हैं, ये जो चुनिंदा लोग आए हैं दस से पंद्रह लोग, ये सब सपा के कार्यकर्ता हैं।
अखिलेश यादव जी भेज देते हैं कि आप लोग जाइए, जो बीजेपी का सम्मेलन चल रहा है उसमें जाइए, आप लोग हुड़दंग करिए और मीडियाबाजी में मीडिया के सामने आप लोग ध्यान आकर्षित कराइए। तो मित्रों, क्या आप लोग जो बाईस हज़ार सीटों के लिए मांग कर रहे हैं लगभग 115-20 दिन से, क्या आप लोग समाजवादी पार्टी के एजेंट हैं? नहीं, आप लोग एक आम प्रशिक्षु हैं, एक आम छात्र हैं जो नब्बे सत्तानवे का क्राइटेरिया आप लोग पास किए हुए हैं और आप लोगों को जो बाईस हज़ार सीटें हैं वो आप ही की सीटें हैं, वो आपको सभी को मिलनी चाहिए। जैसा सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट था कि एक लाख सैंतीस हज़ार पदों को दो क्रमागत भर्तियों में भरा जाए, इसीलिए सभी सीटें आप सभी के हैं। अब बात करते हैं लेखपाल भर्ती का नोटिस के बारे में। तो मित्रों, लेखपाल भर्ती का नोटिस जारी कर दिया गया है, उसमें सभी जिलों से अध्याचन मंगाए जा रहे हैं 2018 से लेकर 2020 तक के। तो जो पदों की संख्या है 8000 आपके होने जा रही है और इसके आवेदन आप सभी के नवंबर माह में लिए जाएंगे और परीक्षा नवंबर माह के लास्ट या दिसंबर माह के फर्स्ट वीक तक आप सभी के हो जाएंगे। अब आइए बात करते हैं नई एल टी गेट के अट्ठासी सौ पदों पर अधियाचन मित्रों आपके लोक सेवा आयोग को पहुंचना स्टार्ट हो चुके हैं और साथ में नई टीजीटी पीजीटी की जो भर्ती है लगभग सत्ताईस हज़ार पदों पर, इसके भी अगर आप लोग अपनी संख्या बल दिखाते हैं माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड पर मित्रों आकर आप लोग धरना प्रदर्शन देते हैं तो नवंबर दिसंबर में आप लोगों को सत्ताईस हज़ार पदों पर नई टीजीटी पीजीटी की भर्ती देखने को मिल सकती है। तो मित्रों, ये थी बिग अपडेट। ऐसे ही जानकारी के साथ चैनल के साथ जुड़िए, इस वीडियो को आप लोग धुआंधार शेयर कर दीजिए।